जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 5.2 का क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन है, एक समांतर श्रेणी में 50 पद हैं, अगर उसका तीसरा पद 12 है और लास्ट पद 106 है तो उसका उनतीसवां पद निकालिए। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ए पचास हमें दिया है एक सौ छः, ए पचास यानी कि पचासवां पद एक सौ छः और तीसरा पद है बारह। ठीक है, तो सबसे पहले हम फार्मूला लिखेंगे ए एन बराबर A plus bracket N minus one bracket बंद डी। ओके, तो तीसरा पद, तीसरा पद को हम कैसे लिखेंगे, ए प्लस टू डी बराबर बारह हमें गिवन है, ये हो गया समीकरण एक। ओके, पचासवां पद उसको हम लिखेंगे A plus forty nine D बराबर एक सौ छः जो हमें गिवन है, ये हो गया हमारा समीकरण दो। अब समीकरण एक से दो घटाने पर, तो एक में से हम दो घटा रहे हैं, ठीक है, तो पहले पहला लिख लो फिर दूसरा। अब देखिए इसमें हमें क्या करना होता है, हमें यहाँ से ए को हटाना होता है। ठीक है, तो ए को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, जो नीचे वाला समीकरण है उसके सभी के निशानों को बदल देंगे, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस। अब पुराने निशानों को हमें यहाँ पर भूल जाना है, तभी हमारा सम सॉल्व होगा, अदरवाइज़ नहीं हो सकता। ठीक है, तो देखिए ये प्लस का है, ये माइनस का है, इसको कर दिया कैंसिल। अब माइनस फोर्टी नाइन में से प्लस का टू गया तो हमें मिला minus forty seven D. Okay, बराबर माइनस एक सौ छः में से प्लस का बारह गया तो हमें मिला minus ninety four. Okay, minus से माइनस कट गया, यहाँ पर ये गुणा हो रहा है तो इस तरफ आएगा तो ये भाग हो जाएगा, फोर्टी सेवन भाग में चला गया, फोर्टी सेवन टू ज़ा नाइन्टी फोर, तो डी बराबर हमें मिला टू। ओके, अब हमें डी मिल गया है, अभी हमें ए फाइंड करना है। ठीक है, तो डी बराबर दो समीकरण एक में रखने पर, आप चाहें तो समीकरण दो में भी रख सकते हैं, आंसर हमारा सेम ही आएगा, मैंने समीकरण एक में रखा है। ठीक है, तो d बराबर दो समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक है ए प्लस टू डी बराबर बारह। ओके, तो ए, ए हमें फाइंड करना है, प्लस टू डी है हमारा टू बराबर बारह, दो दूनी चार बराबर बारह। अब फोर का पक्षांतरण कर देते हैं, यहाँ प्लस था तो यहाँ माइनस, बारह में से चार गया तो आठ, यानी कि ए बराबर आ गया हमारा आठ और डी बराबर आ गया टू। अब हमें क्या फाइंड करना है, उनतीसवां पद। क्वेश्चन में पूछा है कि उनतीसवां पद बताइए, तो ए उनतीस बराबर कैसे लिखेंगे इसको, ए प्लस अट्ठाईस डी, ये हो गया हमारा उनतीसवां पद। तो ए की जगह आठ प्लस अट्ठाईस, डी की जगह रखेंगे टू। ओके, तो आठ अट्ठाईस दूनी छप्पन, ओके, छप्पन और आठ हो गए चौंसठ, तो उनतीसवां पद हो गया हमारा चौंसठ। ओके, अब देख लेते हैं question number nine. Question number nine है हमारा, इसमें हमें पूछा गया है क्वेश्चन नंबर नाइन में, अगर समांतर श्रेणी का त्रिजा और नौवां पद चार और माइनस आठ हो, ठीक है, तीसरा पद चार हो और नौवां पद माइनस आठ हो तो श्रेणी का कौन सा पद ज़ीरो होगा, ठीक है, कौन से पद पे ज़ीरो आएगा ये हमें बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए तीसरा पद यहाँ दिया है चार और नौवां पद यहाँ दिया है माइनस एट, ओके। तो सबसे पहले फार्मूला लिख लेते हैं, ए एन बराबर A plus N minus one D, ये हमने फार्मूला लिख लिया यहाँ पर। अब तीसरा पद, तीसरा पद को कैसे लिखेंगे, A plus two D given है बराबर फोर, ये हो गया समीकरण एक। नौवां पद ए प्लस आठ डी बराबर माइनस एट, ये भी हमें गिवन है, नौवां पद माइनस एट, ये हो गया समीकरण एक, ये हो गया समीकरण दो। अब समीकरण एक में से दो को हम माइनस करेंगे, ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि ए यहाँ से हट जाए, ठीक है। ऐसा करने के लिए हमें नीचे वाले समीकरण के निशानों को बदलना होगा, प्लस का माइनस, प्लस का माइनस, माइनस का प्लस, ओके। अब देखिए ये प्लस का ए है और ये माइनस का है, तो ये हो गया कैंसिल, इसी वजह से हमें निशान बदलने होते हैं, ठीक है। माइनस एट में से प्लस का टू गया तो minus six D, plus eight plus four, पुराने निशानों को हमें भूल जाना है, ओके। प्लस का एट प्लस का फोर, आठ और चार हो गए बारह, यहाँ सिक्स गुणा हो रहा है, इस तरफ आएगा तो भाग हो जाएगा, तो माइनस सिक्स भाग में चला गया, छः एकम छः, मैं कट कर देती हूँ, छः एकम छः, छः दूनी बारह, तो हमें मिला डी बराबर माइनस टू, ओके। अब हमें ए फाइंड करना है, तो ए फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, समीकरण में वैल्यू रखनी होगी, ओके। तो d बराबर माइनस टू समीकरण एक में रखने पर, आप चाहें तो समीकरण दो में भी रख सकते हैं, आंसर सेम ही आता है, ठीक है। D बराबर माइनस टू समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक है ए प्लस टू डी बराबर फोर, तो ए प्लस टू डी की जगह रख देंगे माइनस टू बराबर फोर, ओके। तो ए प्लस माइनस माइनस दो दूनी चार बराबर चार, चार का पक्षांतरण किया तो यहाँ माइनस था तो यहाँ हो गया प्लस, ठीक है। चार और चार हो गए एट, ए बराबर आ गया एट, ठीक है। तो कह रहे हैं कौन सा पद ज़ीरो होगा, जो क्वेश्चन है हमारा वो यही है कि श्रेणी का कौन सा पद ज़ीरो होगा। तो सबसे पहले फार्मूला लिख लेते हैं, ए एन बराबर A plus bracket N minus one D. तो ए एन की जगह क्योंकि कौन सा पद पूछ रहे हैं हम लिख देंगे ज़ीरो, बराबर ए की जगह eight plus n minus one, d हमारा आया है माइनस टू। ओके, अब देखिए ज़ीरो तो मतलब ज़ीरो हो गया, एट का पक्षांतरण कर देते हैं तो प्लस का है तो माइनस का बराबर एन माइनस वन और डी है हमारा माइनस टू। ओके, अब क्या करेंगे हम, ये माइनस टू यहाँ गुणा हो रहा है, पक्षांतरण करेंगे तो ये भाग हो जाएगा, यहाँ माइनस से माइनस गया कट, दोनों दो से कट रहे हैं, दो एकम दो, दो चौक आठ, तो यहाँ पर आ गया चार और यहाँ n minus one, minus one का पक्षांतरण कर देंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा, चार और एक हो गए पाँच, यानी कि पाँच बराबर एन, तो हमारे जीरो होगा पाँचवें पद पर। ठीक है, यही पूछा था क्वेश्चन में कि जीरो कौन से पद पर होगा, तो जीरो होगा पाँचवें पद पर। ठीक है, तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।